कैसे हैं आप लोग? I hope कि बिल्कुल घर जैसे नहीं है तो आदत डाल लीजिए, जीवन में छोटी बड़ी समस्या है तो आती रहती है। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग MATH के थर्ड चैप्टर टेंथ क्लास का, उसका हम लोग दो चर वाला रैखिक समीकरण शुरू किए हुए हैं। और जो पहला क्लास था उसमें जितना भी बेसिक चीज़ था, जहाँ भी बेसिक कंसेप्ट हम लोगों को दिक्कत होने वाला था, उन सभी का पोस्टमार्टम किए हुए थे एकदम बिल्कुल बवाल तरीका से, ठीक है ना। लेकिन आज के इस वीडियो में अब उससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फार्मूला है, बात समझे कि नहीं, और कैसे हम दो चर वाला रैखिक समीकरण का हल निकालेंगे, बात समझे कि नहीं, और कितने तरह से रैखिक समीकरण का हल निकाला जाता है। रैखिक समीकरण का मतलब दो चर वाला रैखिक समीकरण, ठीक है ना, का हल निकाला जाता है, ठीक है, इन सभी का हम लोग पोस्टमार्टम करेंगे। तो चलिए मिल के मचाते हैं बवाल विद बहुत सारा सवाल। पहला बात बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप जैसा जान रहे हैं यहाँ पर कि दो चर वाला रैखिक समीकरण हम लोग देख रहे हैं, और इसका आज के समय में जो एग्जाम में आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस फार्मूला से बन जाता है, ठीक है ना। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देगा कि निम्नलिखित दो रैखिक समीकरण के युग्म का ग्राफीय निकाय क्या हो सकता है, बात समझ नहीं, अर्थात क्वेश्चंस ऐसे दे देगा कि इसका ग्राफीय हल कैसा होगा, एक हल होगा, अनगिनत हल होगा, कि फिर इसका कोई हल नहीं होगा, या फिर दोनों रैखिक युग्म में, रैखिक समीकरण का युग्म में संगत होगा कि असंगत होगा। हम ये सारी बातों का बात समझे कि नहीं, इसमें इस वीडियो में चर्चा करेंगे और बिल्कुल बवाल तरीका से इसका पोस्टमार्टम करेंगे। मज़ा आने वाला है, लास्ट तक देखना है कैसे कंसेप्ट को एकदम बिल्कुल गर्दा मचा के हम लोग बवाल करते हैं, बात समझे कि नहीं। चलिए हम लोग पहला देखते हैं कि दो चर वाला रैखिक समीकरण। अब सिंपल बात होता है कि यानी वैसा समीकरण होगा, वैसा बीजीय व्यंजक होगा जो जिसमें क्या होगा, आपका दो अलग अलग तरह का चर राशि होगा। जैसे मान लीजिए हम बोलते हैं three x plus five y, five y बराबर फाइव बोल दिए, यहाँ पर सेवन बोल दिए, कुछ भी बोल दो। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं three x plus five y minus seven equal to zero, ऐसे भी हो सकता है, ठीक है ना। तो बेसिकली क्या होता है कि दो चर वाला रैखिक समीकरण, रैखिक समीकरण करने का मतलब इसमें जो चर राशि होगा उसका घात क्या होगा, एक होगा, ठीक है ना। तो ऐसा बात है। लेकिन देखो एक बात थोड़ा सा समझने वाली है कि रैखिक समीकरण का जो आपका व्यापक रूप होता है वो होता है A x plus B y plus C equal to zero, बात समझे कि नहीं। अब समझिए यहां पर x और y जो है ना वो आपको चर राशि है, ये क्या है भाई साहब, चर राशि है, चर राशि है। लेकिन मेरे भाई बहुत आराम से चीज़ों को समझना एकदम कि यहाँ पर b और c, ए बी और c ये जो है आपका अचर राशि है, अचर, अचर राशि यानी कहे तो इसको वास्तविक संख्या, वास्तविक, वास्तविक संख्या। बात समझ गए? ये क्या है आपका वास्तविक संख्या है। एक मिनट थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि ये जो लिखे हैं वो दिखाई दे रहा है कि नहीं, ठीक है ना। थोड़ा सा रुक जाओ यार, हाँ ठीक है, एकदम मस्त है, ठीक है ना। अब देखो ये बेसिकली क्या है कि वास्तविक संख्या है, ठीक है ना। हम यहाँ तक एक लाइन लगा लेते हैं ताकि कि हम यहीं तक लिखेंगे, नहीं तो नीचे वाला जो है ना वो आता नहीं है कुछ पार्ट। तो क्या क्या होता है कभी-कभी कि हम आपको बना भी देते हैं और उसमें क्या हो जाता है आपको, हमको पता ही नहीं चलता है और लिखा जाता है नीचे और आपको दिखवे नहीं करता है। इसलिए हम एक लाइन बना लेते हैं और एक बार देख लेते हैं कि दिख रहा है ना। हाँ ठीक है, एकदम मस्त, बिल्कुल बवाल है, ठीक है ना। अब देखिए तो ए बी सी क्या होगा, अचर राशि, यानी कहने का मतलब क्या होगा आपका वास्तविक संख्या होगा, ठीक है ना। और यहाँ पर एक्स और वाई क्या होगा आपका एक चर राशि होगा। इसीलिए आप हमेशा ध्यान रखिएगा ए और बी जो होगा ना वो जीरो के बराबर नहीं होगा। A and B not equal to zero. और क्यों जीरो के बराबर नहीं होगा? अगर ए और बी जीरो होगा, खूब ध्यान दीजिएगा, अगर ए और बी जीरो होगा तो फिर ये एक्स और वाई का भी वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब ये दोनों का वैल्यू अगर जीरो हो गया तो फिर ये समीकरण दो चर वाला रैखिक समीकरण रह कहाँ जाएगा। हमें वैसा समीकरण चाहिए जिसमें दो अलग अलग तरह का क्या होना चाहिए, चर राशि होना चाहिए। इसलिए आप बिल्कुल दिमाग को एकदम बात समझिए कि नहीं, स्ट्रेट फॉरवर्ड रखिए और कॉन्सेप्ट को एकदम अच्छे तरह से समझिए, बात समझिए कि नहीं। तो अब आइए हम ऐसा करते हैं कि इसके बारे में कुछ चर्चा करते हैं जो एग्जाम में मैक्सिमम बार क्वेश्चन पूछा हुआ है। देखिए रैखिक समीकरण तो आपको समझ आ गया, ठीक है ना, दो चर वाला रैखिक समीकरण। अब हम बात ये करते हैं कि दो चर वाला रैखिक समीकरण के युग्म के बारे में, ठीक है ना, यानी दो चर वाला रैखिक समीकरण के युग्म देखेंगे पहले। दो चर वाला रैखिक समीकरण का युग्म, रैखिक समीकरण का युग्म, ठीक है ना। युग्म का मतलब होता है जोड़ा, यानी रैखिक समीकरण जो पहले देखे है A x plus B Y plus C बराबर जीरो, वो तो आप अकेले था, ठीक है ना। लेकिन अब युग्म की बात किया जा रहा है तो यानी कहने का मतलब अब रैखिक समीकरण का युग्म जो, मतलब रैखिक समीकरण अब दो गो होगा, बात समझे कि नहीं। देखिए रैखिक समीकरण जब भी कहेंगे इसका मतलब दो चर वाला रैखिक समीकरण, क्योंकि इतना बड़ा बोलना बड़ी मुश्किल है, तो इसलिए रैखिक समीकरण का युग्म समझेंगे, ठीक है ना। तो अब हम दो गो रैखिक समीकरण का युग्म देखेंगे, ठीक है ना, तो वो कौन कौन सा होगा उसको देखिए थोड़ा सा हम ऊपर से मिटा के, क्योंकि जगह मिल जाएगा तो आपको आंसर बनाने में ज़्यादा सफल मतलब कि मजा आएगा।
दिखेगा। तो दो, ये आप हेडिंग दे देंगे, दो चर वाले रैखिक समीकरण का युग्म। अब युग्म में क्या क्या होगा मेरे भाई कि दो गो आपका रैखिक समीकरण देंगे, एक होगा ए वन, यानी यही ना होगा A one x plus B one y plus C one equal to zero, C one क्योंकि क्या हो रहा था x plus B y plus C बराबर जीरो हो रहा था समीकरण में। अब दूसरा समीकरण, ये तो समीकरण वन था, अब हम दूसरा समीकरण देखेंगे A two x plus B two y plus C two equal to zero, इसका हम समीकरण दे देंगे दो। इतना बात तो एकदम बिल्कुल क्लियर हो सका, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, बिल्कुल आप बवाल तरीके से समझ गए। अब जो है हम देखेंगे कि ये दोनों जो रेखा समीकरण, रैखिक समीकरण है, बात समझे नहीं, तो इन दोनों का अगर हल निकालेंगे, बात समझे कि नहीं, तो वह किस तरह का होगा। अगर ग्राफीय हल निकालते हैं तो उनकी क्या गुण होगा, बात समझ, उन दोनों के बीच संबंध क्या होगा, उनका क्या गुण होगा, क्या विशेषता होगा, ठीक है ना। तो एक तरह से हम उसे कहते हैं दो रैखिक समीकरण युग्म, बात समझे कि नहीं, रैखिक समीकरण युग्म का निकाय, बात समझे कि नहीं, या फिर ग्राफीय हल, ठीक है। तो क्या होगा आप ध्यान देखिए। सबसे पहले यदि यदि ए वन बाटा ए टू बराबर नहीं होगा अगर बी वन बाटा बी टू के, ठीक है ना, इसको बड़ा थोड़ा सा हम लिख देते हैं बी वन बाटा बी टू के, ठीक है ना, तो इसका जो बेसिकली हल होगा ये भाई साहब देखिएगा खूब ध्यान से, ये जो होगा समीकरण संगत समीकरण होगा, संगत संगत होगा समीकरण दोनों कैसा होगा, संगत होगा, बात समझ गए। दोनों समीकरण अगर ए वन बटा ए टू, आपको हम एग्जाम्पल से समझाएंगे, ए वन बटा ए टू बराबर नहीं होगा बी वन बटा बी टू तो संगत होगा। अच्छा, इसका ग्राफीय निकाय कैसा होगा, बात समझ नहीं, इसका ग्राफीय जो अगर निकाय निकालेंगे, इसका ग्राफीय रूप से हल निकालेंगे तो दोनों रेखाएं यानी ग्राफीय निकाय, ग्राफीय निकाय निकाय एक दूसरे को, एक दूसरे को एक बिंदु पर, बिंदु पर, बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा। इसको हम थोड़ा सा इजी करके लिख देते हैं ताकि बड़ा हो जा रहा है ना ये। सबसे पहले हम इसको एक और देखेंगे, इसका हल कितना होगा, बात समझ कि नहीं, तो इसका हल होगा आपको मात्र एक हल, मात्र एक हल होगा इसका, बात समझे कि नहीं, या फिर इसी को हम अद्वितीय हल कह सकते हैं, इसी को हम क्या कह सकते हैं, इसका अद्वितीय हल, अद्वितीय, अद्वितीय हल, अद्वितीय हल का मतलब क्या हो गया, मात्र एगो हल होगा, ठीक है ना। और इसका ग्राफीय निकाय कैसा होगा, प्रतिच्छेदी रेखा होगा, प्रतिच्छेदी रेखा होगा, प्रतिच्छेदी रेखा होगा। बात समझ नहीं? जैसे मान लीजिए कि अगर हम ग्राफ ऐसे खींच दिए, ठीक है ना, ये ग्राफ है, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, तो अगर दो गो रेखा खींचेंगे तो ऐसे हो जाएगा, यानी एक बिंदु पर अगर मान लीजिए ये ए बी है और ये सी डी है, ठीक है ना, तो ये एक बिंदु पर प्रतिच्छेद किया, तो जितना बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगा उतना हल होगा। बात समझ नहीं? आपको हम सिखाएंगे। दूसरा, यदि ए वन बाटा ए टू बराबर अगर होगा बी वन बाटा बी टू, लेकिन बराबर नहीं होगा सी वन बाटा सी टू, तो क्या होगा, तो समीकरण यहां पर असंगत हो जाएगा। असंगत समीकरण क्या हो जाएगा, असंगत हो जाएगा। जब समीकरण असंगत होगा, यानी कहने का मतलब कि ये दोनों रेखाएं कभी भी आपस में संग में नहीं आ रहा है। अगर संग आएगा इसका मतलब कहीं ना कहीं एक जगह भी कम से कम क्या होगा, सटेगा, संग में आएगा। जब एको जगह संग में नहीं आ रहा है तो सिंपल बात है कि वो दोनों रेखाएं आपस में समानांतर है, तभी तो वो एक दूसरे को कभी प्रतिच्छेद नहीं करेगा, कभी टच नहीं करेगा, ठीक है। तो इसीलिए ये असंगत हो जाएगा, ठीक है। और जब ये असंगत होगा इसका मतलब इसका हल कोई हल नहीं होगा, कोई हल नहीं, कोई हल नहीं होगा, ठीक है। और रेखाएं दोनों जो पर रेखाएं होगी इसका ग्राफीय रूप में अगर देखेंगे तो क्या होगा, वो रेखा समानांतर रेखा होगा, समा समांतर रेखा होगा, दोनों रेखा कैसा होगा, समांतर रेखा होगा। लेकिन भाई साहब कि यदि यदि ए वन बाटा ए टू बराबर बी वन बाटा बी टू होगा, अब बराबर होगा सी वन बाटा सी टू, अगर तीनों बराबर हो जाए तो क्या होगा, तो याद रखेगा ई रेखा तो दोनों जो रेखा हो मतलब दोनों समीकरण होगा वो संगत होगा, ठीक है ना। और इसका जो हल होगा अनंत हल होगा, अनंत अनंत हल, अनंत हल होगा। रेखा संपाती रेखा होगा, संपाती, संपाती रेखा होगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, समझने वाली बात है, खूब ध्यान दीजिए कि अगर दो रेखाएं, मान लीजिए कि दो समीकरण दिया हो, ठीक है ना, और दोनों समीकरण का ग्राफीय निरूपण अगर करेंगे, ठीक है ना, और उसका दोनों रेखा एक दूसरे पर चढ़ा हो, मान लीजिए दोनों रेखा एक दूसरे पर चढ़ा हो, ठीक है ना, दोनों रेखा एक दूसरे पर चढ़ा हो, तो यानी रेखा मतलब क्या होता है, अनंत बिंदुओं का संग्रह जो होता है उसे हम रेखा कहते हैं। बात समझे कि नहीं, जिसको अनंत दूरी तक दोनों तरफ बढ़ाया जा सकता है। अर्थात इसका मतलब कि एक रेखा में अनंत क्या होता है, बिंदु होता है। बात समझे कि नहीं। उसी तरह जब दोनों रेखा एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएगा तो इसका मतलब ये है कि उन दोनों में बिंदु कितने कितने बिंदु उभयनिष्ठ होंगे। उभयनिष्ठ का मतलब कितने बिंदु जो होंगे एक दूसरे से सटे होंगे, तो अनंत होंगे, क्योंकि ये तो दोनों एक दूसरे पर चढ़े हैं, जहां तक नीचे वाला जाएगा जहां तक ऊपर वाला भी जाएगा। इसका मतलब अनंत बिंदु अनंत दूरी तक बढ़ाएंगे तो अनंत बिंदु से क्या होंगे, उभयनिष्ठ होंगे। इसका हल भी क्या होगा, तो अनंत। जितना बिंदु उभयनिष्ठ उतना हल। लेकिन यहाँ पर तो हम क्या देख रहे थे, ये प्रतिच्छेद कर दिया, यानी एगो बिंदु को टच करके निकल गया। प्रतिच्छेद क्या मतलब एक बिंदु पर टच करके निकल गया। तो जब एगो बिंदु टच किया तो प्रतिच्छेदी है, प्रतिच्छेदी हुआ तो अद्वितीय हल, क्योंकि एक हल होगा, क्योंकि एक ही बिंदु पर किया। और समानांतर, हम कह रहे हैं समानांतर रेखा, तो यही ना है समानांतर रेखा। तो समानांतर रेखा एक दूसरे को कहीं भी टच कर रहा है, कहीं भी साथ में आ रहा है, संगत हो रहा है, एक भी बिंदु पर नहीं। जब नहीं होगा तो उसका कोई हल नहीं होगा, क्योंकि रेखा समानांतर हो गया। क्यों होगा, इसीलिए उसको असंगत समीकरण भी कहेंगे। समीकरण युग्म कैसा होगा, असंगत होगा, क्योंकि कहीं भी साथ में नहीं आया है, कहीं संग में नहीं आया ना होता है संग में, में गले मिलना, तो कहीं भी एक को जगह नहीं हुआ है, हमें एक जगह हुआ है, तो इसीलिए इसका अद्वितीय हल यानी एक हल। इसका संपाती एकदम एक दूसरे पर चढ़ल है, तो चढ़ल है तो अनंत हल, उसका संगत समीकरण। क्यों संगत, क्योंकि एक जगह भी अगर मिल जाए कम से कम वैसा समीकरण का युग्म, संगत समीकरण युग्म किसे कहेंगे। अच्छा देखिए, कभी कभी इस संगत को, बात समझे कि नहीं, संगत को क्या होता है, कभी कभी विरोधी और अविरोधी समीकरण भी कहा जाता है। बात समझे नहीं? फिर विरोधी किसे कहेंगे, अविरोधी कहेंगे, क्या मतलब किसको कहेंगे, उस बात को समझिए। देखिए अगर भाई साहब, याद रखिएगा, अगर भाई साहब संगत है, अगर ये संगत है, ठीक है ना, खूब ध्यान से देखिए, अगर ये संगत है तो इसका मतलब संग में है, खूब ट्रिक से समझिएगा, इसका मतलब वो एक दूसरे के संग में है, एक दूसरे के विरोध में नहीं है। बात समझ नहीं, खूब ध्यान से सोचिए कि अगर एक दूसरे के साथ में है, अगर मान लीजिए गांव में भी या फिर अपने दोस्त दो दोस्ती में भी तो वही होता है ना कि अगर हम साथ में हैं, साथ में खाते पीते हैं, घूमते फिरते हैं, चाहे साल में एक ही बार हो, चाहे सप्ताह में एक ही बार हो, महीने में एक ही बार हो, चाहे डेली हो, तो हम साथ में जब घूम रहे हैं, खा पी रहे हैं, इसका मतलब हम एक दूसरे का विरोध नहीं कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये जो संगत है वो अविरोधी होगा, अविरोधी होगा, अविरोधी होगा, अविरोधी होगा। जो विरोध नहीं करता है वो अविरोधी होगा। आ असंगत क्या होगा, विरोधी होगा, विरोधी होगा। असंगत क्या हो जाएगा, ये विरोधी होगा। ये दी इधर से लगा लेना भाई, ठीक है ना, जो भी जैसे भी आगे पीछे उसे। तो जो संगत है वो अविरोधी है, इसका मतलब क्योंकि वो साथ में है, साथ में इसीलिए है क्योंकि वो एक दूसरे का विरोध नहीं कर रहे हैं। जब विरोध करेंगे तो साथ में नहीं आएंगे, साथ में क्यों नहीं आएंगे, इसलिए क्योंकि समानांतर है, और जब समानांतर है तो कोई हल नहीं है, ठीक है ना। तो फिर इसको आप कैसे याद रखेंगे मेरे भाई, सबसे पहले ये देखो, खूब ध्यान से देखना है कि मान लीजिए कि ये दोनों रेखाएं, खूब ध्यान सुनिए, पहली ए वन बाटा ए टू बराबर नहीं होगा बी वन बाटा बी टू, तो इसका मतलब हम ये देखें कि ये एक दूसरे को काट दिया, एक दूसरे को क्या कर दिया, काट दिया। दूसरे का होगा ए वन बाटा ए टू बराबर हो गया, अब उसके बाद बराबर नहीं करेंगे सी वन बाटा सी टू, अब ये बराबर नहीं हुआ, ठीक है ना। जब ये बराबर नहीं हुआ तो वो असंगत यानी समानांतर हो गया, यानी पहले एगो बिंदु पर काट दिया, पहले एगो बिंदु पर काटा, ओकरा बाद क्या हो गया, यही दोनों रेखा, मान लीजिए कि अगर ऐसे काटा है तो ये रेखा ऐसे ही रह गया, ठीक है ना, आ ऐसे हो गया, बात समझ नहीं। अब क्या हो गया, ये समानांतर हो गया। और दूसरी का बार में क्या हो गया कि एकरे पर चढ़ गया, ये बात समझ नहीं, एकरे पर चढ़ गया तीसरी का बार में। तो पहिलका में क्या हो गया, प्रतिच्छेदी रेखा जिसका एक हल होगा, दूसरी का में क्या हो गया, समानांतर हो गया, तीसरी का में क्या हो गया, चढ़ गया एक दूसरे पर, बात समझ नहीं। तो I hope कि इतना बात तो आपको समझ आया होगा कि दो रैखिक समीकरण का युग्म अगर रहेगा, ठीक है ना, तो उसका ग्राफीय निकाय कैसा होगा, प्रतिच्छेदी समानांतर संपाती, ठीक है ना। अगर प्रतिच्छेदी होगा तो अविरोधी होगा, संपाती होगा तो अविरोधी होगा। अविरोधी विरोधी ट्रिक से समझने वाला बात है, ठीक है ना। विरोधी का मतलब सीधे कि एक दूसरे से कभी नहीं सटेंगे, ये हो गया विरोधी, क्योंकि एक दूसरे का नहीं सट रहे हैं, मुंह फुलैले, ये ने मुंह फुलैले, ये ने मुंह फुलैले है, बात समझे कि नहीं। तो दोनों मुंह फुलैले रहेगा तो कैसे एक दूसरे के साथ में आएगा, संगत होगा कहियो नहीं संगत होगा, वो मतलब कि वो असंगत होगा। जब असंगत होगा इसका मतलब सीधे कि साथ में नहीं रह रहा है, दोनों गोड़ा मुंह फुलैले, तो दोनों गोड़ा मुंह फुलैले होगा तो कथी होगा, वो होगा विरोधी, बात समझे कि नहीं। तो यहाँ पर इस बात को समझना है, ठीक है ना, एकदम गर्दा तरीका से समझ आ गया। अब देखिए, अब आया कि इस रैखिक दो चर वाला रैखिक समीकरण युग्म को, बात समझे कि नहीं, दो चर वाला रैखिक समीकरण युग्म को आप खूब ध्यान से समझने वाली बात है कि कितने तरीका से हल कर सकते हैं, उसका कितने तरीका से आप हल कर सकते हैं, ठीक है ना। एक उस, उस चीज़ को थोड़ा सा अच्छे से देखना है, ठीक है ना। तो आइए हम लोग देखते हैं कि रैखिक समीकरण युग्म को, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म को, ठीक है ना, हल करने के विधि, हल करने के तरीका। तो इतना तो आपको हो गया एकदम बिल्कुल एकदम बवाल तरीका से, तो आप एक देख लीजिएगा अच्छे से, ठीक है ना। अब आइए हम ये देख रहे हैं कि दो चर वाले रैखिक समीकरण को, बात समझे कि नहीं, कितने तरीका से, कितने विधियों से हल किया जा सकता है, ठीक है। अब क्या होगा, दो चर वाले रैखिक समीकरण, दो चर वाले रैखिक समीकरण का को हल करने के विभिन्न विधि, विभिन्न मेथड, बात समझे कि नहीं, विभिन्न तरीका, बात समझे कि नहीं। अब जो है दो चर वाले रैखिक समीकरण को मुख्य रूप से पांच तरह से हम लोग हल कर सकते हैं, पांच तरह से हल कर सकते हैं। पहला होगा, आप याद रखिएगा, एक तो होगा प्रतिस्थापन विधि, प्रतिस्थापन विधि मतलब किसी एक का मान निकाल करके, किसी एक चर का मान निकाल करके किसी दूसरे समीकरण में, बात समझे कि नहीं, रख के, बात समझे कि नहीं, उसका हम समीकरण में दोनों चरों का मान निकालेंगे तो निकल जाएगा। प्रतिस्थापन मतलब कि जिसका स्थान, बात समझे कि नहीं, मतलब किसी एक का वैल्यू, बात समझे कि नहीं, वैल्यू निकाल करके दूसरे समीकरण में रख के हम उसको निकालते हैं, प्रतिस्थापन। दूसरा होता है विलोपन, विलोपन, विलोपन या उसी को विलुप्तीकरण या लुप्तीकरण समझिए, लुप्तीकरण विधि, लुप्तीकरण विधि, लुप्तीकरण विधि। तीसरा मान लीजिए आप कह सकते हैं प्रतिस्थापन, विलोपन, लुप्तीकरण, इसी को कहते हैं हम लुप्तीकरण। और दूसरा हो जाएगा आपको अनुपात विधि, अनुपात विधि, ठीक है ना। आप एक और कर सकते हैं चार नंबर में तुलनात्मक विधि, तुलनात्मक विधि। पांच नंबर में कर सकते हैं तुलनात्मक विधि, अनुपात विधि, तुलनात्मक विधि, प्रतिस्थापन, विलोपन, अनुपात, तुलनात्मक। और एक और कर सकते हैं आप ब्रज गुणन, ब्रज गुणन विधि, ठीक है ना। अर्थात कहने का मतलब कि हम दो चर वाले रैखिक समीकरण का युग्म अगर कहीं पे रहता है, बस समझ रहे, कभी भी रहेगा तो युग्म रहेगा, तभी वहां पर हम क्या कर सकते हैं, वहां पर हम लोग उसका हल निकाल सकते हैं, ठीक है ना, हमेशा युग्म रहेगा। तो कैसे दो चर वाले रैखिक समीकरण के युग्म का हल करेंगे, तो यहाँ पर हम प्रतिस्थापन विधि से हल कर सकते हैं, विलोपन या लुप्तीकरण विधि से हल कर सकते हैं, अनुपात विधि से हल कर सकते हैं, उसके बाद तुलनात्मक विधि से हल कर सकते हैं, और लास्ट में आप ब्रज गुणन विधि से, ब्रज गुणन विधि से हल कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर क्या देखें कि दो चर वाले रैखिक समीकरण के युग में पांच तरीका से हल कर सकते हैं, और वो पांचों तरीका ये हो गया। आप एक बार मेरे साथ दिमाग में आप रट लीजिए। पहला आप याद कीजिए प्रतिस्थापन, जो सबसे फेमस होता है, ठीक है ना, प्रतिस्थापन विधि, विलोपन या लुप्तीकरण विधि, तुलनात्मक विधि, अनुपात विधि, ब्रज गुणन विधि, ठीक है।
अब एक और बात आइए, ठीक है ना, दो रैखिक समीकरण का युग्म होगा तो उसका ग्राफीय विधि से हल करेंगे, ठीक है ना, तो ग्राफीय निरूपण यानी दोनों रेखाएं एक दूसरे को अगर प्रतिच्छेद करेगी तो प्रतिच्छेद करेगी तो कितना हल होगा, तो प्रतिच्छेद करेगी तो एक बिंदु पर करती है इसलिए उसका एक हल होगा। जब एक हल होगा प्रतिच्छेद कर रही है तो संगत होगा, जब संगत होगा तो अविरोधी होगा, ठीक है। अविरोधी कब होगा, जब ए वन बटा ए टू बराबर नहीं होगा बी वन बटा बी टू के, ठीक है। अब तीसरा बात कि मान लीजिए ए वन बटा ए टू बराबर होगा बी वन बटा बी टू, अब बराबर नहीं होगा सी वन बटा सी टू, तो उस समय क्या होगा, तो उस समय भाई साहब दोनों रेखाएं, उसका ग्राफीय रूप, दोनों रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होगा। जब समानांतर जब समानांतर होगा तो इसका मतलब क्या है, वो एक दूसरे के विरोधी है, बात समझ नहीं, यानी एक दूसरे से मुंह फुलैले है, बात समझ नहीं, जब मुंह फुलैले है इसका मतलब एक दूसरे से कभी नहीं मिलेगा, और जब कभी नहीं मिलेगा तो उसका कोई हल नहीं होगा, बात समझ नहीं, कोई हल नहीं होगा। इसीलिए मतलब ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर नहीं होगा सी वन बटा सी टू, तो उसका कोई हल नहीं होगा, दोनों रेखाएं समानांतर होगी, एक दूसरे के विरोधी होगी, बात समझ नहीं, और असंगत होगा। इतना क्लियर हो गया। तीसरा बात, हम अगर ए वन बटा ए टू बराबर होगा बी वन बटा बी टू बराबर होगा सी वन बटा सी टू, तीनों बराबर हो जाए तो समझ जाइएगा भाई साहब यहाँ पर सब बराबर, सब बराबर का मतलब क्या हो गया भाई साहब यहाँ पर कि सब बराबर का मतलब सभी एक दूसरे पर चढ़ल है, बात समझ गए, सब बराबर मतलब सब हल, खूब ध्यान लीजिएगा, सब बराबर का मतलब क्या हो गया कि सभी बिंदु उभयनिष्ठ है। प्रतिच्छेदी रेखा में कितने बिंदु उभयनिष्ठ है, एक बिंदु, एक बिंदु उभयनिष्ठ है। और सभी जब बराबर हो जाएगा यानी ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू, तो इसका मतलब सभी बराबर, तो इसका मतलब सभी बिंदु एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेगा, सभी बिंदु एक दूसरे पर, बस समझे कि नहीं, ये उभयनिष्ठ है। तो इसका मतलब जब सभी बिंदु उभयनिष्ठ है, सभी बिंदु एक दूसरे से प्रतिच्छेदी है, बात समझे कि नहीं, एक दूसरे को टच कर रहा है, तो इसका मतलब उसका हल क्या होगा, अनंत होगा, अनंत होगा। जब हल हो गया, एक दूसरे को टच कर गया तो संगत होगा, और जब एक साथ संग में आ गया तो विरोधी होंगे नहीं होंगे, वो अविरोधी होंगे, ठीक है ना। तो I hope कि ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट टाइम में क्या करेंगे, आपको कॉपी पर बताएंगे कि ग्राफ कैसे बनाना है, ठीक है ना। एक वीडियो बनाएंगे आपको ग्राफ बनाने का तरीका, कैसे आप ग्राफ बनाएंगे और उस ग्राफ में कैसे जो होता है त्रिभुज बन जाएगा तो उसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। एग्जाम में बड़ी मतलब क्वेश्चन पूछता है, एकदम आसान लैंग्वेज में आपको समझाएंगे, एकदम बिल्कुल पोस्टमार्टम कर सकते हैं, बवाल मचा सकते हैं, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बिल्कुल बवाल मचाते हुए। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगा हो डिसलाइक कीजिए, चैनल को कंपलसरी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बवाल मचाते हुए, तब तक के लिए जय हिंद।